Hello everyone, welcome to our YouTube channel Education Pill. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UGC NET exam 2023 के UGC NET political science complete book list के बारे में। हमने आपको बताया था कि हम जल्द ही UGC net political science की कंप्लीट बुक लिस्ट की जो वीडियो है वो लाने वाले हैं। तो फाइनली हमने रिसर्च करके और जो पर्सनली मैं यूज़ करता हूँ उन बुक्स की मैंने लिस्ट बना ली है आपकी UGC NET political science के सिलेबस के अकॉर्डिंग। हम लोगों के 10 यूनिट है political science में UGC NET के सिलेबस के, और उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग ये सारी की सारी बुक लिस्ट प्रिपेयर की गई है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि ये सारी की सारी बुक लिस्ट से कहाँ से कौन यूनिट से कितना पढ़ना है और कितना आप छोड़ सकते हैं और कौन सी बुक कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हर यूनिट के लिए मैंने इग्नू का जो फ्री मटीरियल है वो भी अटैच कर दिया है और उसके बारे में बताया है कि इग्नू का जो फ्री मटीरियल है पबैड और political science दोनों के कॉम्बिनेशन से कौन सा यूनिट आपको डाउनलोड करना है और कितना उसका इंपॉर्टेंट है, ये भी मैं आपको बताते साथ साथ चलूँगा। और ये बताऊँगा कि अगर आप सिर्फ इग्नू, इग्नू के बुक से या इग्नू का जो सोर्स मटीरियल है, नोटबुक्स है, उससे पढ़ते हैं तो वो सफिशियंट है UGC NET के लिए या नहीं, या जो बुक्स मैं रिकमेंड करता हूँ सारी पढ़नी पड़ेंगी या नहीं, ये आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। साथ ही साथ कौन सी book previous year question papers के लिए, जिसमें आपको लगभग 27 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे political science के, वो खरीदनी है, ये भी बता दूंगा। और जो बुक लिस्ट है कंप्लीट हिंदी और English दोनों मीडियम के लिए है। जो भी बुक्स इसमें मेंशन की गई हैं वो हिंदी और English दोनों मीडियम्स में अवेलेबल है। और जो इग्नू की जो फ्री मटीरियल्स जो इसमें मैंने बताया है वो भी आपको दोनों मीडियम में मिल जाएंगे, हिंदी और English दोनों मीडियम में। साथ ही इन बुक लिस्ट और फ्री मटेरियल्स के अलावा और क्या-क्या करना पड़ेगा UGC NET exam निकालने के लिए, वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो मेक श्योर करिए कि आप इस, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए आज बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर और आपका कोई भाई बंधु दोस्त UGC NET political science का एग्जाम देना चाहता है और थोड़ा कंफ्यूज है क्या पढ़ें क्या नहीं, तो आप उससे वीडियो शेयर कर सकते हैं और उस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम पहले यूनिट से चालू करेंगे। यूनिट फर्स्ट में हमारी आती है पॉलिटिकल थ्योरी और पॉलिटिकल ट्रेडिशंस। पॉलिटिकल थ्योरी के जो सिलेबस है आप अपने लेफ्ट साइड में देख पा रहे होंगे, इसमें concept liberty, equality, justice, rights, democracy, power, citizenship, यही सब पढ़ना पड़ता है। और पॉलिटिकल ट्रेडिशंस में जो ट्रेडिशंस हैं लिबरलिज्म, मार्क्सिज्म, इकोलॉजिज्म, पोस्ट मॉडर्निज्म, ये सारी चीज़ें, सोशलिज्म पढ़नी पड़ती हैं। तो इसके लिए जो बुक लिस्ट मैं आपको रिकमेंड करूँगा, तो पॉलिटिकल थ्योरी के लिए जो मास्टरपीस बुक जो मैं खुद पढ़ता हूँ और मुझे लगता है जितने भी political science के एस्पिरेंट्स वो पढ़ते हैं, ओपी गौबा सर की बुक है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल बुक है, बहुत ले मैन लैंग्वेज में लिखी गई बुक है और हर चैप्टर में उसमें बॉक्स बना के जो छोटी छोटी थ्योरीज हैं उनको समझाया गया है, बहुत सारे राइटर्स को मेंशन किया गया है, कहाँ से कौन सा सोर्स उठाया गया है। और सा-, और पॉलिटिकल ट्रेडिशंस के लिए जो बुक है एंड्रू हेबुट की बुक है, ये हालांकि काफ़ी मोटी और बड़ी बुक है, इसको पढ़ने में आपको टाइम लग सकता है। तो अगर आप पॉलिटिकल ट्रेडिशंस की डीप स्टडी करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लिबरलिज्म, कंजर्वेटिज्म, सोशलिज्म ये कहाँ से आया, होता क्या है, बहुत डीप स्टडी करना चाहते हैं, तो आप एंड्रू हेबुट की बुक खरीद सकते हैं। अदरवाइज जो पॉलिटिकल थ्योरी ओपी गाबा की बुक है उसमें जो स्टार्टिंग के दो चैप्टर्स उसमें पॉलिटिकल ट्रेडिशंस के बारे में काफ़ी अच्छे से बताया गया है। उसके साथ ही साथ जो इग्नू मटीरियल है M P S zero one and E P S eleven, जो एम पी एस है या एम ए का है, जो मास्टर ऑफ आर्ट्स के जो इग्नू के मटीरियल्स हैं वो हैं, ई पी एस ग्रेजुएशन का है। तो ये आप जाएंगे इग्नू political science नोट्स कभी आप ने-, नेट में डालेंगे और आपको M P S zero one, E P S eleven download कर लेना है, या आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मैं उसमें आपको इन सारे जो इग्नू के मटेरियल्स जो फ्री सोर्सेस हैं उसमें मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारे पहले यूनिट के लिए ये दो बुक्स पॉलिटिकल थ्योरी और की ओपी गौबा की और पॉलिटिकल ट्रेडिशंस एंड्रू हेवुड की और इग्नू की ये दोनों material M P S zero one में सारी की सारी पॉलिटिकल थ्योरी है और ई पी एस इलेवन में सारे के सारे पॉलिटिकल ट्रेडिशंस दिए हुए हैं। जैसे कि आप अगर चाहें तो एंड्रू हेवुड को नहीं भी खरीद सकते हैं बिकॉज ओपी गौबा में काफ़ी सारे जो पॉलिटिकल ट्रेडिशंस के कॉन्सेप्ट हैं वो दिए गए हैं, लेकिन पोस्ट मॉडर्निज्म, मल्टीकल्चरलिज्म, इकोलॉजिज्म ये नहीं दिया गया है। तो ये आप जो ई पी एस इलेवन के जो मटेरियल्स है इग्नू के, वहाँ से आप इनके सेपरेट नोट्स हैं, वहाँ अवेलेबल हैं, आप उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। They are beneficial, they are useful और उससे आपका काम निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरे यूनिट की तरफ हम बढ़ते हैं तो हमारा दूसरा यूनिट है political science का, वो है पॉलिटिकल थॉट। तो पॉलिटिकल थॉट में ये वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के हम बात कर रहे हैं, तो वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में जो हमको पढ़ने पड़ते हैं वो कन्फ्यूशियस से लेकर जॉन रॉल्स तक पढ़ना पड़ता है। Plato, Aristotle, Machiavelli, Hobbes, Locke, Rousseau, उनके बिना काम तो चलता ही नहीं, आप लोगों को पता है। तो इसके लिए जो बुक लिस्ट है वो western political thought again OP Gauba sir की है। इन्होंने इस बुक में काफ़ी अच्छे से सारे के सारे जो थिंकर्स हैं उनको एक्सप्लेन किया है, उनके थॉट्स क्या है, उनके पॉलिटिकल फिलोसफी को अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और एक और पॉलिटिकल थॉट की बुक है Plato to Marx, R M Bhagat और सतीश टंडन। हालांकि ये बुक मैंने पढ़ी नहीं, लेकिन जिन्होंने कुछ मेरे UGC NET JRF qualified friends हैं, मैंने उनसे उनसे सजेशन मांगा तो उन्होंने इसको रिकमेंड किया है। बट अगेन जो मैं बोलूँगा कि वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के लिए ओपी गाबा को प्रेफर कर सकते हैं। उसमें सारे के सारे जो हमारे थिंकर्स हैं, कुछ कुछ छोड़ दिया जाए बात के जो थिंकर्स हैं, जैसे कि हमारे फ्रांज फैनन है, ये इनके बारे में नहीं ओपी गौबा सर की बुक में दिया है। तो इसको आप जो इग्नू मटेरियल जो M P S E zero three है, इसकी, इसका मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें इनके बारे में दिया गया है और सारा एक्सप्लेन किया गया है इस मटेरियल में, फ्री मटेरियल है, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दो, दो बुक आप लोग को पॉलिटिकल थॉट के लिए है। तो इन दोनों में से आपको ये एक बुक खरीद सकते हैं। I will suggest you to buy OP Gauba western political thought के लिए। उसके बाद हम अगला यूनिट देखेंगे तो अगला यूनिट है हमारा इंडियन पॉलिटिकल थॉट का। इंडियन पॉलिटिकल थॉट में कौटिल्य से लेकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय तक हमको पढ़ना पड़ता है, गांधी, अरविंदो रॉय, टैगोर, विवेकानंद सबके बारे में। इसके लिए जो बुक लिस्ट है वो इंडियन पॉलिटिकल थॉट की Himanshu Roy and M P Singh की बुक है और दूसरी है I P T OP Gauba sir की। तो ओपी गौबा सर की भी खरीद सकते हैं, बस इंडियन पॉलिटिकल थॉट में जो पियर्सन पब्लिकेशन की Indian political thought Himanshu Roy and M P Singh की बुक है वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी है, उसमें सारे राइटर्स के बारे में सही से बताया गया है और थोड़ी ईजी भी लिखी गई है। हालांकि ईजी ये भी है, लेकिन सारे राइटर्स को कवर नहीं नहीं किया गया है ओपी गौबा सर की बुक में। तो आप Himanshu Roy and M P Singh की बुक खरीद सकते हैं, आपको ये कहीं भी मिल जाएगी। और इसके लिए अगर आप ये बुक नहीं खरीदना चाहते हैं तो इसके लिए जो online source free material available है इग्नू का M P S C zero four, इसका भी मैं टेलीग्राम पे लिंक पी डी प्रोवाइड करा दूँगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये अगर आप इतना IGNOU materials M P S C modern thinkers के बारे में अच्छे से इसमें दिया गया है, अगर आप इतना पढ़ लेंगे तो आपका जो इंडियन पॉलिटिकल थॉट का सेक्शन है UGC NET syllabus के अकॉर्डिंग वो आई थिंक कवर हो जाएगा। इसमें आपको कोई सेपरेट बुक खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी अगर आप लोगों को थोड़ी डीप स्टडी करनी है, थोड़ा ज़्यादा जानना है, तो आप Himanshu Roy and M P Singh की बुक इंडियन पॉलिटिकल थॉट खरीद सकते हैं। हमारा अगले, अगला यूनिट है कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस। ये कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के बारे में है। तो इसमें जो बुक लिस्ट है, जो सबसे ज़्यादा फेमस बुक है इसमें कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जेसी जौहरी साहब की, और एक पॉलिटिक्स है एंड्रू हेवुड की। तो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स अगर आप कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं सही से, क्योंकि इससे बहुत क्वेश्चंस बनते हैं UGC NET के एग्जाम में, ऑलमोस्ट फिफ्टीन टू ट्वेंटी क्वेश्चन पढ़ते हैं तो अब बनते हैं। तो आई थिंक आप कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जेसी जौहरी साहब की सर की खरीद सकते हैं, इन्होंने काफ़ी अच्छे से समझाया है। हालांकि जो लैंग्वेज है थोड़ी टफ है और थोड़ा डिस्क्रिप्टिव है, फिर भी अगर आप इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे तो आई थिंक समझ में आ जाएगी और आप इससे अपना कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस अच्छे से कवर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद जो पॉलिटिक्स बुक्स है एंड्रू हेबुट की, पर्सनली मैंने इसे नहीं पढ़ी है तो मैं बता नहीं सकता हूँ कि इस बुक के बारे में, लेकिन जिन्होंने पढ़ी है, जिनसे मैंने सजेशन लिया है, उन्होंने बताया है कि बुक ठीक है, लेकिन अगेन क्योंकि फॉरेन राइटर की बुक है तो UGC NET का एक जो एग्जाम है वो हमारी इंडियन बॉडी लेती है, UGC लेता है जो कि इंडियन बॉडी है, तो थोड़ा टफ लैंग्वेज में लिखी गई है, तो आप देख लीजिए, आपको आप एक बार डाउनलोड करके देख सकते हैं कैसे लगती है आपको। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा आपको जेसी जौहरी की बुक, और उसके अलावा अगर आप इन दोनों को नहीं खरीदना चाहते हैं तो भी कोई चिंता की बात नहीं है, आप इग्नू का जो मटेरियल्स है एम पी एस जीरो फोर वो डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, मैं लिंक दे दूंगा वहाँ पे आपको पीडीएफ का। ये आई थिंक सफिशियंट है, इसमें कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस इस इग्नू के मटेरियल्स में इतने बढ़िया से कवर किया गया है कि आप लोगों को कोई बुक की शायद जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस आपका यहाँ से कंप्लीटली कवर हो जाएगा इग्नू के मटेरियल से। ये मैं पढ़ के बता रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कंपैरेटिव पॉलिटिकल एनालिसिस की बुक जेसी जौहरी की भी है और इग्नू का मटेरियल्स भी है। जो शॉर्ट एंड क्रिस्प है वो इग्नू के मटेरियल्स में कुछ ज़्यादा सही लगे, अगर आपके पास टाइम कम है या आप ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहते हैं तो इसको प्रेफर कर सकते हैं। जो हमारा नेक्स्ट यूनिट है यूनिट फाइव इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में, मेरा पर्सनल फेवरेट यूनिट है, काफ़ी इंटरेस्ट आता है मुझे इसे पढ़ने में। इसमें सारे हमें अप्रोचेस पढ़ने पड़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए और सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, पॉलिटिकल इकोनॉमी, आईआर, ग्लोबलाइजेशन सब कुछ पढ़ना पड़ता है। जो इसमें सबसे फेमस और मास्टरपीस बुक है globalisation of world politics by Bayliss and Smith. अगर आप इंटरनेशनल रिलेशंस को सही मायने में समझना चाहते हैं तो आप इस बुक को प्रेफर कर सकते हैं या इस बुक को खरीदना ही चाहिए, बेलिश एंड स्मिथ की बुक। अगर आपको महंगी पड़ती है तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करके आप इसको प्रिंट भी करा सकते हैं, इसके भी लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। और उसके अलावा इंटरनेशनल रिलेशंस बाय पवनीत सिंह, तो पवनीत सिंह सर की भी बुक है, लेकिन ये जो पवनीत सिंह सर की बुक है ये इंडियन अप्रोच से लिखी गई है और ग्लोबलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स में ये पूरा का पूरा जो हमारी इंटरनेशनल रिलेशंस है, अप्रोचेस हैं और जितने भी इसमें डेवलपमेंट्स हैं सारे के सारों को बहुत अच्छे से कवर किया गया है, सारे इंस्टीट्यूशंस को अच्छे से कवर किया गया है। तो काफ़ी फेमस बुक है, बहुत, हालांकि थोड़ी मोटी बुक है, टाइम लगेगा इसको पढ़ने में, तो अगर आप लेकिन इंटरनेशनल रिलेशंस का इस UGC NET के Political Science के एग्जाम में बहुत बड़ा पार्ट नहीं है, सिर्फ दस से पंद्रह क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, तो आप प्रेफर कर भी सकते हैं अगर टाइम हो तो, लेकिन ये बुक जरूर खरीद सकते हैं आप, बहुत अच्छी बुक है। और नहीं टाइम हो तो आप IGNOU materials M P S zero two ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये, ये मैं लिंक भी दूंगा, पीडीएफ भी दूंगा आपको टेलीग्राम पे, वहाँ से भी ले सकते हैं, ये आपको एकदम फ्री में अवेलेबल है। अगर आप ये दोनों बुक नहीं भी पढ़ेंगे पवनीत सिंह, बेलिश एंड स्मिथ की, तो इग्नू के मटेरियल से एम पी एस जीरो टू से आप लोगों का काम हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं पड़ेगी, क्वेश्चंस नहीं छूटेंगे। बाकी जो कुछ स्पेशल इंस्टीट्यूशन जिसमें मेंशन किए गए हैं जैसे W T O, G twenty, BRICS और सार्क वार्क, तो आप इन सबको अलग से पढ़ सकते हैं। आप डालेंगे गूगल में सर्च करेंगे तो उनके बारे में बहुत सारे मटीरियल्स आ जाते हैं, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। अगला हमारा यूनिट है इंटरनेशनल रिलेशंस का ही पार्ट है कहें तो, लेकिन यूनिट इसमें अलग से दिया गया है मेरे सिलेबस में, इंडियाज फॉरेन पॉलिसी। तो जो पर्सनली मैंने आज से दो साल पहले बुक पढ़ी थी, does the elephant dance, David Malone की बुक है। ये कनाडा के एक डिप्लोमेट रहते हैं जो इंडिया में टू थाउजेंड फोर फाइव के आसपास थे, इन्होंने बुक लिखी है इंडियन फॉरेन पॉलिसी के बारे में। तो ये बुक ज़्यादा अपडेटेड नहीं है, लेकिन ये बुक है बहुत अच्छी। इसमें सारी की सारी जो इंडियन अप्रोचेस हैं, जो इंडियन इंडिया के जो रिलेशंस हैं इसके नियर बाई कंट्रीज के साथ या अदर कॉन्टिनेंट की कंट्रीज के साथ, वो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है।
और इस बुक के रेफरेंसेस भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। उसके अलावा foreign policy of India by V N Khanna and Leslie K Kumar की एक बुक है, इसको भी आप प्रेफर कर सकते हैं। But I think Indian foreign policy के लिए आप लोगों को डेविड मेलोन की बुक खरीदनी चाहिए अगर आप बुक प्रेफर करना चाहते हैं। अगर आप इन दोनों में से कोई बुक नहीं पढ़ना चाहते हैं, या मैं कहूँगी उतना इंपॉर्टेंट नहीं इंडियन फॉरेन पॉलिसी की अलग से बुक लेके पढ़ना, क्योंकि ऑलरेडी तीन चार पाँच बुक आपको लेनी ही पड़ेंगी थ्योरी थॉट और इंडियन पॉलिटिकल थॉट के लिए और कंपेरेटिव पॉलिटिक्स के लिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। तो आप ये पार्ट इग्नू का जो फ्री मटीरियल्स है M P S E zero one, आप इससे ये कवर कर सकते हैं। इसमें इंडिया की फॉरेन पॉलिसी अच्छे से दी हुई है, अच्छे से इसमें जो है एलाबोरेशन भी है और काफ़ी पूरा का पूरा पार्ट इसमें कवर्ड है। जो नहीं कवर्ड है आपने सिलेबस से देख के दो तीन ऐसे पार्ट्स होंगे, दो तीन ऐसे आई थिंक टॉपिक्स होंगे जो नहीं इसमें कवर्ड होंगे, तो आप उसे गूगल से कहीं से भी देख सकते हैं। अगर आप लोग बुक खरीदना चाहें इसमें तो आप डेविड मेलोन की बुक खरीद सकते हैं, डज एलिफेंट डांस। अब जो हमारा अगला यूनिट है unit seven political institutions in India, ये मेनली हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसके बारे में है। तो इसके लिए जो एक आई थिंक यूनिवर्सल बुक है जो आप प्रेफर कर सकते हैं, Indian polity by M Laxmikant sir. ये UPSC, other competitive examinations, UGC NET as well, सबके लिए उतनी ही रिलेवेंट है जितनी अदर एग्जामिनेशंस के लिए है या कहें एकेडमिक्स के लिए भी। तो आप इंडियन पॉलिटी की एम लक्ष्मीकांत की book political institutions in India के लिए खरीद ही लीजिए बिना विदाउट एनी डाउट। या आप कोई अगर अदर बुक प्रेफर करना चाहते हैं तो Indian government and politics by P U Ghosh भी काफ़ी फेमस राइटर हैं, इन, इनकी ये बुक है। इसमें भी इन्होंने specifically Indian government and politics के बारे में बताया है। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स काम कैसे करती है, इंस्टीट्यूशंस क्या क्या होते हैं, हमको यही मेल नहीं पढ़ना पड़ता है, ठीक है। डेमोक्रेसी क्या होती है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, प्रीएम्बल कैसे होता है, जुडिशियल एक्टिविज्म क्या होता है, supreme court, high court, parliament या और असिमेट्रिकल फेडरल प्रोविजंस प्रोविजंस ये सब क्या होते हैं, फेडरलिज्म क्या होता है, ये सारे के सारे पार्ट्स बहुत अच्छे तरीके से Indian polity by M Laxmikant में कवर्ड है, काफ़ी अच्छी लैंग्वेज में कवर्ड है। इसमें इनफ आपको प्रैक्टिस के लिए भी क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो आई थिंक आपको Indian polity by M Laxmikant he prefer करना चाहिए। बाकी अगर आप लोग को बुक से नहीं पढ़ना है या आई थिंक आप बुक इसके लिए खरीद लीजिए, कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल चाहिए जो आप बुक नहीं खरीद सकते हैं या थोड़ी सी अफोर्डेबिलिटी में प्रॉब्लम है, तो आप इग्नू के मटेरियल्स ई पी एस ट्वेल्व और एम पी एस जीरो थ्री जिनका जिन पी डी एफ का लिंक्स मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दूंगा आपको, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ये प्रेफर कर सकते हैं। इसमें आपको पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया मिल जाएगा, अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, काफ़ी अच्छा सोर्स मटीरियल भी है ये। But once again I will prefer कि आप Indian polity by M Laxmikant जरूर खरीद के रखें अपने पास और इसको आप दो महीने टाइम दें, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं ugc net के एग्जामिनेशंस में, ऑलमोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं और इससे सब आपका पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया ही नहीं कवर होगा बल्कि पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया भी कवर हो जाता है काफ़ी हद तक, जिसके लिए आपको अलग से कोई बुक आई थिंक प्रेफर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी शायद, तो आप इसको जरूर खरीदें। तो अब जो हमारा अगला यूनिट है वो है unit eight political processes in India. ये थोड़ा डिफरेंट है हमारे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया से। जो इंस्टीट्यूशंस है उनका प्रोसेस क्या होता है, वो काम कैसे करते हैं, ये उसी के बारे में है पॉलिटिकल प्रोसेसेस इन इंडिया। तो इसकी जो बुक लिस्ट है इसमें आपको सिविल society groups, non party social formations, non governmental organisations, NGO और प्रेशर ग्रुप्स, रीजनल रीजनलाइजेशन क्या होता है, रीऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, यही सारी चीज़ें, जेंडर पॉलिटिक्स क्या है इंडिया में, ये सब पढ़नी पड़ती हैं। तो इसके लिए जो इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स जो बी एल फाड़िया एंड फाड़िया साहब की बुक है, इसे आप प्रेफर कर सकते हैं। बट I will say ये बहुत मोटी बुक है, आप लोगों का बहुत ज़्यादा टाइम लेगी। अगर सिर्फ आप पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन इन इंडिया या इंडियन इंडियन पॉलिटी बाई लक्ष्मीकांत पढ़ लेते हैं तो मेजर पार्ट आपका ये कवर हो जाता है। उसके बाद आपको बी एल फाड़िया साहब या कोई भी पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया की बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, बहुत मोटी बुक है, बहुत टाइम लेगी। इसके अलावा आप एक चीज़ जरूर कर सकते हैं कि इग्नू का जो मटेरियल है M P S E zero O eight, जिसमें स्टेट पॉलिटिक्स इन इंडिया, जिसमें पॉलिटिकल प्रोसेस के बारे में सही से बताया गया है और सारा का सारा जो मैटर है वो कवर्ड है। इसकी बुक भी हालांकि आती है नीरज, नीरज पब्लिकेशंस की M P S E zero eight, जो इसमें आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। लेकिन अगर आप बुक नहीं खरीदना चाहते हैं, I will suggest कि आप इन दोनों में से कोई भी बुक ना खरीदें। अगर आप सिर्फ IGNOU materials M P S E zero eight का जो पी डी एफ है वो पढ़ लेते हैं या पी डी एफ पढ़ने में प्रॉब्लम होती है, तब आप जरूर ये बुक खरीद सकते हैं। जो उस पी डी एफ को आप प्रिंट भी करा सकते हैं, इसका मैं लिंक अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, ज्वाइन कर लीजिएगा आप। तो ये आप M P S C zero eight पढ़ें, आपका political process in India I think major cover हो जाएगा। और आप सिलेबस से जो आपका ये पी डी एफ है उससे मैच कर लीजिएगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कौन-कौन से अनकवर्ड हैं। तो जो भी टॉपिक्स अनकवर्ड हैं आप उनको नेट्स में डालेंगे तो नेट में जब भी सर्च करेंगे तो आ जाएगा, आप वहाँ से इसे कवर कर सकते हैं। इसके लिए कोई अलग से बुक प्रेफर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे ख्याल से नहीं पढ़नी चाहिए। लेकिन फिर भी आप लोगों को अगर पढ़ना है बहुत ज़्यादा तो आप Indian government politics B L Fadia साहब की बुक खरीद सकते हैं, बहुत फेमस राइटर हैं। स्टिल I will suggest कि आप इग्नू मटेरियल्स के साथ जाएं, आपको इसमें इनफ मटेरियल मिल जाएगा इसको कवर करने के लिए। तो हम अगले यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला जो हमारा यूनिट है वो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं UGC NET के एग्जामिनेशन में, ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें आपको जो मैं जो पढ़ता हूँ, जो मेरे पास जो बुक है वो new horizons of public administration, Mohit Bhattacharya साहब की बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है। I think इसमें जो भी हमारा सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग में सारे के सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं, काफ़ी अच्छे से कवर्ड हैं, काफ़ी ईजी लैंग्वेज में भी दिया गया है। और एक और बुक है public administration by M Laxmikant, आप इसको भी देख सकते हैं। Public administration by Fadia and Fadia, जो हमने पिछले स्लाइड में डिस्कस किया था, उन्हीं राइटर्स की बुक है ये। तो इसमें जो सबसे अच्छी बुक मुझे लगी, आपको बुक खरीद लेनी चाहिए, मोहित भट्टाचार्य की बुक है वो new horizons of public administration. M Laxmikant की भी काफ़ी अच्छी बुक है, but I think new horizons of public administration उससे थोड़ा बेटर है सारे, क्योंकि सारे के सारे UGC NET के अकॉर्डिंग जो सिलेबस है जो आप अपने बाईं साइड देख पा रहे होंगे वो कवर्ड है। इसके अलावा अगर आप इन तीनों में से कोई बुक नहीं खरीदना चाहते हैं, मैं ये गारंटी के दावे के साथ कहता हूँ, जो मैं मटेरियल आपको पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का इग्नू का प्रोवाइड करा रहा हूँ, M P A zero one one, M P A zero one two, M P A zero thirteen, इसमें सारा सिलेबस कवर्ड है। UGC NET के पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का सारा कुछ मिल जाएगा। और आप लोग बुक नहीं खरीदना चाहते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप लोग यहाँ ये इग्नू का सोर्स मटेरियल प्रेफर कर सकते हैं। बहुत अच्छे तरीके से बनाया गया है, काफ़ी रिसर्च्ड है और सारे सिलेबस जो जो मेन टॉपिक्स हैं सब कुछ कवर्ड है। आपका पबएड का पार्ट यहाँ से कवर हो जाएगा। स्टिल इसको आप छोड़ नहीं सकते हैं, इसमें बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो इसके लिए आपको कोई बुक खरीदना चाहें, अगर पीडीएफ से पढ़ने में प्रॉब्लम होती है तो आप मोहित भट्टाचार्य की बुक जरूर खरीद लें, या आप चाहें तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो zero one one, zero twelve और जीरो थर्टीन है, इनका आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। बट I think book खरीद लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके अलावा हम अगले यूनिट के बारे में डिस्कस करते हैं। Unit ten governance and public policy in India. तो देखिए ये गवर्नेंस आपके गवर्नमेंट का ही पार्ट होता है, जो एम लक्ष्मीकांत की गवर्नेंस इन इंडिया बुक है। ये इसमें इन्होंने काफ़ी अच्छे से समझाया है कि पब्लिक पॉलिसी क्या होती है, इंडिया में कैसे काम करता है। इसमें हालांकि पेबैट का भी काफ़ी सारा पार्ट दिया गया है, बट I will say कि आप अगर इतनी सारी बुक्स हर यूनिट के लिए खरीदेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा। अगर आप लोग के पास टाइम है, आप लोग चाहते हैं कि आप लोग आप, आप पढ़ना चाहते हैं, डीप स्टडी करना चाहते हैं, तो बुक्स ये खरीद सकते हैं, governance in India by M Laxmikanth, जिसमें आपको गवर्नेंस एंड पब्लिक पॉलिसी के बारे में आ, सारा कुछ दिया गया है। सारे के सारे जितने भी टॉपिक्स हैं आपके बाएं साइड जो सिलेबस में दिख रहे होंगे वो कवर्ड है। इसके अलावा इग्नू की फ्री में जो बुक अवेलेबल है, बुक का है या जो सोर्स मटेरियल अवेलेबल है वो आप आ, देख सकते हैं। M P A zero fifteen, M P A zero sixteen, M P A zero seventeen, ये अगर आप डाउनलोड करेंगे, इनका मैं लिंक दूंगा टेलीग्राम पर, आप वहाँ से पीडीएफ देख लेंगे। आपको सारा कुछ जितना भी सिलेबस में दिया गया है मिल जाएगा। जो नहीं मिल मिलेगा, दो तीन टॉपिक, नए टॉपिक में भी ना मिले, एक दो टॉपिक ही नहीं मिलेंगे, तीन टॉपिक आप उनको नेट से आ, उनका पीडीएफ या उनके नोट्स बना सकते हैं, देख सकते हैं। बाकी गवर्नेंस इन इंडिया के लिए, governance and public policy in India के लिए आपको बुक खरीदने की ugc net के लिए नहीं जरूरत है। बाकी आप पढ़ना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं एम लक्ष्मीकांत सर की बुक। बाकी जो नीरज पब्लिकेशन की बुक है एम एम बी ए फिफ्टीन, ये भी पब्लिक पॉलिसी एंड एनालिसिस के बारे में है। अगर आपको पीडीएफ पढ़ना नहीं अच्छा लगता है, थोड़ा हेक्टिक होता है, तो आप ये नीरज पब्लिकेशन की एम पी ए फिफ्टीन या इग्नू का ही मटीरियल है जो कि बुक में कंपाइल्ड है, प्रीवियस भी हमने डिस्कस किया था, तो आप इसको भी खरीद सकते हैं, ठीक है। ये तो हमारी कंप्लीट बात हुई बुक लिस्ट के बारे में, जो हमारे दस यूनिट हैं हमारे ugc net syllabus के, उसके बारे में बात हुई। अभी हम बात करेंगे कि इसके अलावा भी आप लोगों को क्या-क्या करने की जरूरत पड़ेगी ugc net exam निकालने के लिए, ठीक। तो इन सारी स्लाइड्स में मैंने आप लोगों को बुक्स के साथ साथ पूरा सिलेबस दिखाई दिया, आप लोगों का सिलेबस क्या है। फिर भी आप सिलेबस ugc net की वेबसाइट से जरूर डाउनलोड कर लीजिए, सिलेबस को देख लीजिए क्या है। और सिलेबस के बाद जो सबसे पहला आपका काम होना चाहिए आपके इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन की कड़ी में, वो होना चाहिए कि आपके पास कोई प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स होने चाहिए या फिर कोई बुक होना चाहिए। तो जो पर्सनली मैंने प्रेफर किया था या मैं प्रेफर करता हूँ, तो political science previous years question papers की एक बुकलेट है, इसमें twenty seven solve question papers दिए गए हैं। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें फैक्चुअल एरर्स ऐसे कुछ भी नहीं है, काफ़ी हद तक करेक्ट बुक है। कुछ एरर देखिए, ह्यूमन एरर सभी जगह होती है, प्रिंटिंग एरर में भी एक दो चार मिल जाए आपको। ये प्रभात पब्लिकेशन की बुक है, इसमें twenty seven hundred plus solve question दिए गए हैं। और अगर आप ये ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं तो आपको एग्जैक्टली आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन ugc net आप एग्जाम में पूछता है। और आप लोगों को जो सारे के सारे ट्वेंटी सेवन प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन पेपर्स हैं वो एक जगह कंपाइल्ड मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इस बुक में serious sequence wise year wise दिया गया है। जो पहले जो है पॉलिटिकल थॉट के क्वेश्चन है, फिर पॉलिटिकल थ्योरी क्वेश्चन हैं, फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के, कंपेरेटिव पॉलिटिक्स के, इंटरनेशनल रिलेशंस के, लास्ट में इंडियन पॉलिटिकल थॉट के, ऐसे इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं। तो आप ईजिली ये भी आइडिया लगा लेंगे कि किस यूनिट से ugc net कितने क्वेश्चन पूछ रहा है। बेहतरीन बुक है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के लिए के आइडिया लगाने के लिए। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से जाके खरीद सकते हैं। इनफैक्ट सारी बुक्स के जो लिंक्स हैं मैं आपके डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे आप लोगों को, आप वहां से उस लिंक में क्लिक करके आप खरीद सकते हैं, आप खरीदना चाहें तो। उसके अलावा ये बुक लिस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के अलावा कुछ करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चंस आते हैं UGC NET के पेपर में, वो इंटरनेशनल रिलेशन से और या कुछ जो हमारे political institution in India and political process in India उससे रिलेटेड क्वेश्चंस रहते हैं करंट अफेयर्स के। उसके लिए आप लोग vision I S three sixty five P T आता है जो कि ऑलमोस्ट अप्रैल के मंथ में रिलीज होता है, तो आप उसे डाउनलोड करके तब आपके पास दो महीने रहेंगे अप्रॉक्स एग्जाम के लिए। अगर आप जून वाला टारगेट कर रहे हैं, जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का, तो आप दो महीने में ये कवर कर सकते हैं। आपको मेनली जो करंट अफेयर्स है कवर हो जाएगा, ठीक है। आप लोग चाहें तो यह हालांकि थोड़ा लेंदी रहता है, फिर भी आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रीवियस ईयर जब क्वेश्चन पेपर आप सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कितने करंट अफेयर क्वेश्चन आ रहे हैं, कितना आपको कवर करने की जरूरत है, कितना नहीं जरूरत है, एक्जैक्टली आइडिया लग जाएगा। तो पहले आप जरूर सॉल्व करेगा, उसके बाद आप करंट अफेयर्स के लिए vision I S three sixty five P T P D F prefer कर सकते हैं। अप्रैल के मंथ में रिलीज होता है, पूरा एक साल का, कंप्लीटली फ्री होता है, उनके वेबसाइट में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप डेली न्यूज़पेपर रीडिंग भी कर सकते हैं। इसमें कंडीशन है, अगर आप लोगों के पास टाइम और पैसा दोनों हो न्यूज़पेपर खरीदने के लिए और टाइम हो पढ़ने के लिए, ठीक है, दो घंटे एक घंटे लगते हैं डेली न्यूज़पेपर पढ़ने में। तो इंडियन एक्सप्रेस इसमें मैं प्रेफर करूंगा और द हिंदू, आप दोनों में से कोई एक भी अपने मनपसंद के अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। फिर मैं कहूँगा newspaper is a complement not necessary for UGC NET exam. आप न्यूज़पेपर नहीं पढ़ेंगे तब भी आप UGC NET का political science का एग्जाम आसानी से क्रैक कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत जरूरी नहीं है, टाइम है तो जरूर पढ़ें, आपकी रीडिंग हैबिट बनेगी, अच्छा लगेगा। जो भी घटनाएं आसपास घट रही होंगी आप लोगों को एटलीस्ट आपसे अवेयर रहेंगे, लेकिन टाइम नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। डेली न्यूज़पेपर की जगह आप जब vision I S three sixty five P T आ जाए आप उसको पढ़ सकते हैं, वहाँ से अपना सारा करंट अफेयर्स का पार्ट कवर कर सकते हैं, ठीक। और PYQ के लिए ये प्रभात पब्लिकेशन की जो N T U G C NET J R F SET की बुक है पेपर सेकंड की, आप इसको खरीद सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आज की इस वीडियो में हमने कंप्लीट डिस्कस किया बुक लिस्ट के बारे में UGC NET political science के। इन सारी बुक्स के लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। उसके अलावा जो आपकी फ्री सोर्स मटेरियल है वो टेलीग्राम चैनल पे उसके सारे पीडीएफ मिल जाएंगे, आप जरूर ज्वाइन करें टेलीग्राम चैनल। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय।